इस बिहार विधानसभा सचिवालय के लिए आपको तीन तरह के वैकेंसी दिया गया है। आप देख सकते हैं आपको तीन तरह का वैकेंसी दिया गया है। फर्स्ट वैकेंसी मैं आपको दिखा रहा हूँ विज्ञापन संख्या जीरो दो वाला, उसके बाद जीरो एक वाला दिखाऊंगा, उसके बाद जीरो तीन वाला भी दिखाऊंगा। जी हाँ दोस्तों, बहुत बड़ी सूचना है, बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन है। अगर आप बिहार विधानसभा में नौकरी करना चाहते हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों, समझ गए ना। पहला है कनीय लिपिका। कनीय लिपिका आपका पहला पद दिया गया है। इसका जो ऑनलाइन जो होगा वो उनतीस एक दो हज़ार चौबीस होगा। उसका ऑन ऑनलाइन का अंतिम डेट है, अंतिम तिथि है पंद्रह दो दो हज़ार चौबीस, यानी फरवरी के पंद्रह तारीख को। और आपका परीक्षा शुल्क है उसको अंतिम तिथि है भुगतान करने की, ये फरवरी महीना के ही है। समझ गया दोस्तों। आगे देखिए, साथ ही साथ इसका पूरा फुल इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा W W dot Vidhan Sabha dot B I H dot N I C dot in पे आपको फाइनली मिल जाएगा। समझ गए। अगर इसके बारे में हम देखें आगे दस, इसके बारे में देखें तो ऑनलाइन कब से शुरू होगा आप देख सकते हैं। वेतन स्तर दो का होगा। इसका वेतन स्तर कितना का होगा भैया, दो का होगा। ठीक है, ऑनलाइन शुरू हो रहा है, सब चीज़ यहाँ पर दिखाया गया है, देख सकते हैं। इसमें देख सकते हैं और इसमें देखना होगा सर कि कितनी वैकेंसी है, कितनी वैकेंसी है फ़िलहाल इसमें। तो देखिए अगर यहाँ पर देखा जाए तो टोटल वैकेंसी की संख्या यहाँ पे कितनी है भैया, उन्नीस है, उन्नीस है, समझ गए ना। बाकी इसमें आपकी योग्यता क्या होना चाहिए फॉर्म भरने के लिए, तो आपके पास योग्यता के लिए आपको कुछ नहीं करना है। इसमें आपको इंटरमीडिएट पास होना या अथवा अथवा समकक्ष होना अनिवार्य है। बाकी आरक्षण आपके अनुसार होगा, जो आप जानते हैं बिहार में कैसे आरक्षण लगता है, है ना। इसका मिनिमम एज और मैक्सिमम एज आप जानते ही हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो ये आपकी न्यूनतम एज देखो अठारह साल हो जाएगा और अधिकतम एज सैंतीस साल होगा। और आपके जो कैटेगरी हो उसके अनुसार आपका तीन साल पाँच साल ये जो एज बढ़ता है वो बढ़ जाएगा। समझ गए दोस्तों। तो ये हुई आपका दूसरा नोटिफिकेशन बिहार विधानसभा सचिवालय का। अब आपको हम अगला दिखाते हैं। एडवर्टाइज देखिए, विज्ञापन संख्या जीरो एक दो हज़ार चौबीस। इसमें कौन कौन सीट है सर? इसमें सीट आपका होगा, देखिए ध्यान से, इसमें आपका सीट होगा, पहला है सहायक प्रशाखा पदाधिकारी और इसी में दूसरा पद है सहायक अधायक। समझ गए। इसका भी ऑनलाइन उसी दिन से शुरू होगा उनतीस जनवरी से, और पंद्रह फरवरी इसका अंतिम डेट है और इसका परीक्षा शुल्क सत्रह फरवरी। समझ गए दोस्तों। आगे देखिए, इसका जो वेतनमान होगा, जो वेतन स्तर होगा वो सातवीं होगा, है ना, सात के बराबर होगा। किसका? सहायक प्रशासक पदाधिकारी का। और सहायक अवधायक का कितना होगा? वेतन चार होगा। समझ गए। इसकी हम लोग देख लेते हैं क्या है इसका योग्यता फॉर्म भरने की। फॉर्म इसके पहले हम देख लेते हैं इसमें कितनी सीटें हैं। तो इसमें देख लेते हैं तो सीटें की संख्या इसमें है कितना, पचास है। समझ गए। किसमें? आपको सहायक प्रशाखा पदाधिकारी में। और दूसरा जो इसमें पद बनाया गया है, इसमें देखिए सहायक अवधायक के रूप में इसमें पदों की संख्या है आपके चार। कितने हैं? चार हैं। और इसमें नोट में करके लिखा है कि विज्ञापित पदों की संख्या घट या बढ़ सकती है, है ना। आगे देखिए, इसमें अगर योग्यता देखा जाए इसकी, तो इसमें आपको स्नातक चाहिए। क्या चाहिए भैया? स्नातक आपको चाहिए या समकक्ष होना चाहिए। आरक्षण आपके अनुसार होगा। इसका मिनिमम एज और मैक्सिमम एज कितना है हम वो भी देख लेते हैं, क्योंकि ये सब जरूरी की चीज़ है। बाकी जो आप देख रहे हैं ना सब कॉमन है जो एग्जाम होते रहते हैं। देखिए इसका मैक्सिमम एज देखा जाए तो वही सैंतीस साल और मिनिमम एज आपके इक्कीस साल। समझ गए ना। बाकी आप आगे देखिए, वहीं परीक्षा पद्धति आपको ऑफलाइन होगा। अगला हम लोग अगला हम लोग देख लेते हैं, इसमें भी आपको पीटी होगा, मेंस होगा। बाकी सारा डिटेल्स इसमें दिखेगा। कितने प्रश्न होंगे, सौ प्रश्न होंगे और प्रत्येक प्रश्नों की संख्या चार अंक का होगा। साथ ही साथ प्रत्येक गलत पे एक अंक आपसे काट लिए जाएंगे, है ना। इसमें सामान्य अध्ययन के प्रश्नों की संख्या होगा चालीस, सामान्य विज्ञान और गणित की संख्या के प्रश्नों की संख्या होगा तीस और मानसिक क्षमता जांच और तार्किक विचार जैसे कि रीजनिंग, रीजनिंग होगा आपका तीस प्रश्न की संख्या। अब प्रत्येक प्रश्न का मान होगा चार नंबर, इसलिए टोटल कितना हो गया सौ क्वेश्चन, और सौ क्वेश्चन का मैक्सिमम मार्क्स कितना हुआ, चार सौ नंबर हुआ। समझ गए। आगे देख लेते हैं अगला नोटिफिकेशन। देखिए साथी आपके सामने आ गया विज्ञापन संख्या कितना है, तीन है ना जी, तीन है। बाकी आप इसका वेबसाइट देख सकते हैं। इसका भी ऑनलाइन जो शुरू होगा उसी दिन शुरू होगा उनतीस एक दो हज़ार चौबीस से, और अंतिम तिथि कौन सा है, पंद्रह दो दो हज़ार चौबीस का है। परीक्षा शुल्क वहीं सेम डेट कौन है, सत्रह दो दो हज़ार चौबीस। बाकी इन्फॉर्मेशन आपके उसी की वेबसाइट पे मिलेगा। साथ ही साथ इसके बारे में देख लेते हैं पदों की संख्या कितनी है। अच्छा, इसमें विभाग का नाम क्या था जी, इसका विभागीय नाम था, देख ले ध्यान से, इसमें विभागीय नाम था प्रतिवेदक और दूसरा था निजी सहायक और आस, आशुलिपिक जी। ये तीन तरह के पद इसमें दिए गए हैं, प्रतिवेदक, निजी सहायक और साथ ही साथ तीसरा है आशुलिपिक। विज्ञापन संख्या है जीरो तीन दो हज़ार चौबीस। कंफर्म। आगे देखिए, इसमें देख लेते हैं पदों की संख्या कितनी है, है कि नहीं दोस्तों? जो हम लोग जरूरी है वही चीज़ देखेंगे, बाकी इसका वेतनमान देख लीजिए, इसको भी देखना जरूरी है क्योंकि यही तो है। देखिए प्रतिवेदक का वेतनमान होगा नौ, बाप रे बाप, देखिए ध्यान से, वेतन स्तर कितना होगा? नौ होगा, समझिए। निजी सहायक होगा वेतन सात और आशु लिपि का होगा वेतन चार। देख रहे हैं ना, बड़ा पैसा है जी इसमें, भयानक रूप से है। बाकी ऑनलाइन के लिए आप देख सकते हैं, ये पहले ही मैं बता चुका हूँ। आगे देखिए इसमें कितने हैं पदों की संख्या। अगर पहला हम देखें, अगर पहला हम देखें इसमें कौन है? प्रतिवेदक। प्रतिवेदक टोटल है वैकेंसी आपके तेरह गो, समझ गए ना। निजी सहायक में वैकेंसी आपके कितनी है सर? ये चार है, समझ गए ना। आगे देखते हैं फिर से। अब तीसरा है आशुलिपिक। आशुलिपिक में कितने वैकेंसी है? इसमें टोटल है पाँच। वैकेंसी तो कम कम है, लेकिन मौका तो मिला भाई, ये बार बार मौका नहीं मिलता है। बिहार में है तो आपका बाहर है। अगर योग्यता देखें तो प्रतिवेदक के लिए आपको योग्यता रखा गया है, आपको स्नातक पास होना अनिवार्य है। साथ ही साथ आप लोगों को हिंदी आशुलिपिक से 150 शब्द प्रति मिनट की गति होना चाहिए। साथ ही साथ हिंदी और अंग्रेजी टंकन में आपको 35-35 मिनट की गति होना चाहिए, ये साफ साफ लिख दिया है। निजी के लिए क्या है? निजी सहायक के लिए आपको स्नातक होना चाहिए, ठीक है, या समकक्ष। आपको साथ ही हिंदी आशुलिपिक में 100 शब्द प्रति मिनट की गति होनी चाहिए और हिंदी और अंग्रेजी टंकण में यानी टाइपिंग में आपको 33 मिनट की गति होना चाहिए, माने स्पीड होना चाहिए। आशुलिपिक में क्या कहा गया है? राज्य सरकार केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक, इसमें भी वही है, स्नातक ही या समकक्ष है। इसमें वही 80 शब्द प्रति मिनट चाहिए आशुलिपिक में, और आपका स्पीड होना चाहिए हिंदी अंग्रेजी में 33 का, समझ गए। आगे देख लीजिए, आरक्षण वही है आपके अनुसार होगा। बाकी इसमें क्या है, हाँ उम्र सीमा देखिए ध्यान से। उम्र सीमा क्या है भाई? उम्र सीमा है न्यूनतम आपके 21 साल और अधिकतम आपके 37 साल, यही पुराना वाला जो चल रहा है, है ना। बाकी ये सारे के सारा आपके पास पीडीएफ मिल जाएगा, पीडीएफ का फॉर्म में हम अपने टेलीग्राम पर डाल दूंगा, आप सब वहां से जाकर इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, समझ गए। बाकी आपको तैयारी करनी है, कम सीट है, इस पर इसको देखकर नहीं घबराना है, लेकिन हाँ इसमें एक आपकी जगह पक्की होना चाहिए, बस ये आपका मानसिकता होना चाहिए, तब जाकर आपका और आपके परिवार का नाम रोशन होगा। और जो जिस स्थिति से आप गुजर रहे हैं उस स्थिति को सुधारने का बिहार सरकार ने एक फिर से आपको मौका दिया है, इस मौका को आपको हाथ से नहीं जाने देना है। चलिए दोस्तों आज यहीं तक, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।